हेलो गाइस, आप सभी का Bala Ki Rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है मटर की khasta kachori बनाना। तो आइए बनाते हैं मटर की khasta kachori. मटर की कचौड़ी बनाने के लिए ये हमने एक कटोरी मटर लिए हैं। इनको हमने अच्छे से धो लिया है और इसका पानी सुखा लिया है और दो हरी मिर्च ली हैं हमने साथ में, और एक बाउल हमने मैदा लिया है, एक चम्मच हमने गरम मसाला, दो चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच आमचूर पाउडर लिया है। नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्ची लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच लिया है, जीरा हमने आधा चम्मच लिया है। आप मिर्ची अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो आइए बनाते हैं मटर की khasta kachori. ये मैंने चॉपर लिया है। सबसे पहले मैं इसमें ये हरी मिर्च के पीसेस कट करके डाल दूंगी। ये मैंने दो हरी मिर्च ली हैं और ये एक कटोरी मटर लिए हैं, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी और इन्हें मैं चॉप कर लेती हूँ। हमारे चॉपर में अच्छे से चॉप हो चुकी हैं मटर, और ये मैं ब्लेड को एक साइड में कर दूंगी इसके। एक सॉसपैन लिया है, गैस को ऑन कर दिया है। मैं इसमें एक सर्विंग स्पून ऑयल डालूंगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ये जीरा डाल दूंगी। जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं इसमें ये मटर डाल दूंगी और साथ ही मैं इसमें अब मसाले ऐड करूंगी। लाल मिर्ची पाउडर, धनिया, नमक स्वाद अनुसार और ये आमचूर पाउडर, गरम मसाला, और इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी। इन्हें मैं थोड़ा सा अच्छे से भून लूंगी। और ये हमारी मटर भून चुकी हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसे मैं ठंडा होने दूंगी। जब तक ये हमारा ठंडा होता है तब ये मैं आटा गूंद कर तैयार कर लूंगी। अब मैं इसमें ये छोटा स्पून है और ये मैंने आधा चम्मच लिया है, इसको मैं हाथ से मसल कर इसमें डाल दूंगी अजवाइन को।
और ये चौथाई चम्मच मैंने नमक लिया है, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी। मिक्स करूंगी हाथ से। और अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी। ये मैंने एक सर्विंग स्पून ऑयल लिया है और आधा सर्विंग स्पून ऑयल और ले लेती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी। और ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। देखो इसकी मुट्ठियां भी बनने लगी हैं। अब मैं पानी से इसका आटा गूंदकर तैयार कर लूंगी। हमें ज़्यादा नरम और ज़्यादा टाइट आटा गूंद कर तैयार नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम साइज का आटा हमें तैयार करना है। और ये हमारा आटा गूंदकर तैयार हो चुका है। इसे हम एक मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं आटे को। ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है। इसे मैं एक साइड में रख दूंगी ठंडे मसाले को। मैंने ऑयल लिया है कढ़ाई में और ऑयल को मैं गर्म होने के लिए रख दूंगी। और इधर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। इसे थोड़ा हाथ से मैं मल लूंगी। ये बिल्कुल हमारा सॉफ्ट आटा है, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा नरम। और अब मैं इस आटे के पेड़े कर लूंगी। मैं इस साइज के पेड़े करूंगी इसके। ये हमारे पेड़े तैयार हो चुके हैं। अब मैं इसे इस प्रकार से, और अब मैं एक चम्मच भर के इसमें ये मटर का मसाला डालूंगी और इसे इस प्रकार से मटर को अंदर की तरफ दबा दूंगी और इस प्रकार से मैं इसे फोल्ड करती जाऊंगी। देखो इसे अच्छे से इस प्रकार से दबा दूंगी मैं और इस प्रकार से हमें ये kachodi तैयार करनी है। और इसी प्रकार से मैं अपनी सारी kachodi भरकर तैयार करूंगी। मैं नहीं, और ये हमारी सारी kachodi भरकर तैयार हो चुकी हैं। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। इसमें मैं जरा सा ये आटा दिखाऊंगी डाल के, और गैस को मैं स्लो कर देती हूँ। हमें हाई गैस नहीं करनी है, बिल्कुल मीडियम गैस पे ही हमें इन्हें सेकना है। और इन्हें मैं मीडियम गैस पे ही सेकने दूंगी। और अब मैं इन्हें हिला दूंगी, बिल्कुल आहिस्ता से ही हिलाना है इन्हें। और ये धीरे धीरे सिकने लगी हैं मीडियम गैस पे ही। इन्हें मैं सिकने देती हूँ। इन्हें ब्राउन होने तक मैं इसे सिकने दूंगी। ये हमारी kachodi का कलर कितना अच्छा आ रहा है। इन्हें मैं और सिकने दूंगी अच्छे से। और ये हमारी kachodi अच्छे से बिल्कुल बढ़िया से सिक कर तैयार हो चुकी हैं। अब मैं इन्हें निकाल लूंगी। सिक कर तैयार हुई हैं। और अब मैं इन्हें एक प्लेट में सर्व करूंगी। और ये हमारी khasta kachori मटर की बनकर तैयार हो चुकी हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी प्लीज़ प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।